नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अक्षय तृतीया के बारे में। ये शुभ दिन कब है, इसका शुभ मुहूर्त क्या है, अक्षय तृतीया का क्या महत्व होता है, इस दिन किस चीज़ का दान करें, किस चीज़ की खरीदारी करें, किस चीज़ की खरीदारी ना करें और कैसे पूजा विधि की जाती है, आज के इस वीडियो में संपूर्ण जानकारी हम आप लोगों को देने वाले हैं। इससे पहले अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड की जाती है उसकी नोटिफिकेशन आप सभी लोगों को मिल सके। इस चैनल पर आपको भारतीय हिंदू धर्म से जुड़े हुए तीज, त्योहार, पर्व सभी चीज़ों की जानकारी मिलती है। पावन पर्व अक्षय तृतीया वैशाख मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को मनाया जाता है। यह पर्व इस साल 2023 में 22 अप्रैल शनिवार को मनाया जाएगा। इस तिथि की अधिशास्त्री देवी पार्वती है। पौराणिक ग्रंथों के अनुसार त्रेता और सतयुग का आरंभ भी इसी तिथि को हुआ था, इसीलिए इसे कृत्य युगादि तृतीया भी कहते हैं। मान्यता है कि इस दिन स्नान, दान, जप, हवन, स्वास्थ्य, तर्पण आदि जो भी कार्य किए जाते हैं, जो भी कर्म किए जाते हैं, वो सब अक्षय हो जाते हैं। यह तिथि संपूर्ण पापों का नाश करने वाली और सभी सुखों का प्रदान करने वाली मनाई गई है। अक्षय तृतीया को अबूझ मुहूर्त माना जाता है। यह स्वयं सिद्ध अबूझ मुहूर्त है। इस दिन कोई भी आप शुभ मांगलिक कार्य अगर करना चाहते हैं, जैसे कि विवाह, गृह प्रवेश, घर खरीदना, भूखंड या वाहन आदि की खरीदारी, तो आप इस दिन बिना कुछ सोचे समझे ये शुभ कार्य कर सकते हैं। ये अपने आप में एक शुभ तिथि है। तृतीया तिथि को पार्वती जी ने अमोघ फल देने की सामर्थ्य का आशीर्वाद प्रदान किया है। उस आशीर्वाद के प्रभाव से इस तिथि को किया गया कोई भी कार्य निष्फल नहीं होता। व्यापार, आरंभ, गृह प्रवेश, वैवाहिक कार्य, सकाम अनुष्ठान, दान पुण्य, पूजा पाठ अक्षय रहता है, अर्थात वह कभी नष्ट नहीं होता। धर्मराज को इस तिथि का महत्व समझाते हुए माता पार्वती कहती हैं कि कोई भी स्त्री जो किसी भी तरह का, का सुख चाहती है, उसे यह व्रत करते हुए नमक का पूरी तरह से त्याग करना चाहिए। स्वयं में भी यही व्रत करके मैं भगवान शिव के साथ आनंदित रहती हूँ। विवाह योग्य कन्याओं को भी उत्तम वर की प्राप्ति के लिए यह व्रत करना चाहिए। जिनको संतान नहीं हो रही हो, वे स्त्रियां भी इस व्रत करके संतान सुख प्राप्त कर सकती हैं। प्रजापति दक्ष की पुत्री रोहिणी इसी व्रत के कारण अपने पति चंद्र की सबसे प्रिय रानी रही। स्वर्ग के राजा इंद्र की पत्नी देवी इंद्राणी इसी व्रत के पुण्य प्रताप से जयंत नामक पुत्र की मां बनी। देवी अरुंधति ने यही व्रत करके अपने पति महर्षि वशिष्ठ के साथ आकाश में सबसे ऊपर का स्थान प्राप्त किया।
इस दिन स्नान, दान और पूजा का बहुत ही महत्व है। अक्षय तृतीया के दिन सूर्योदय से पूर्व उठकर समुद्र, गंगा या किसी भी पवित्र नदी अथवा घर में ही स्नान करने के बाद भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी की शांत चित होकर पूजा करने का विधान है। लक्ष्मी नारायण के साथ साथ ही सुख, सौभाग्य, समृद्धि हेतु इस दिन भगवान शिव और माता पार्वती जी का पूजन भी किया जाता है। शास्त्रों के अनुसार इस माह में प्याऊ लगाना, छायादार वृक्ष की रक्षा करना, पशु पक्षियों के खान पान की व्यवस्था करना, राहगीरों को जल पिलाना जैसे सत्कर्म मनुष्य के जीवन को समृद्धि के पथ पर ले जाते हैं। स्कंद पुराण के अनुसार इस माह में जल दान का सर्वाधिक महत्व है, अर्थात अनेकों तीर्थ करने से जो फल प्राप्त होता है वह केवल वैशाख मास में जल दान प्राप्त करने से प्राप्त होता है। इसके अलावा छाया चाहने वालों को छाता दान करना और पंखे की इच्छा रखने वालों को पंखा दान करना करने से ब्रह्मा, विष्णु और शिव तीनों देव का आशीर्वाद प्राप्त होता है। जो विष्णु प्रिय वैशाख में पादुका दान करता है वह यमदूतों का तिरस्कार करके विष्णु लोक को जाता है। अक्षय तृतीया के शुभ मुहूर्त की बात करें तो सबसे पहले तो अक्षय तृतीया है 22 अप्रैल को। इस दिन उच्च के चंद्रमा होंगे, वृष राशि में होंगे। साथ ही इस दिन आयुष्मान योग होगा, शुभ कृतिका नक्षत्र रहेगा, नक्षत्र स्वामी सूर्य हैं। सर्वार्थ सिद्धि योग, रवि योग, अमृत सिद्धि योग और त्रिपुष्कर योग रहेगा। अक्षय तृतीया तिथि का आरंभ 22 अप्रैल को सुबह सात बजकर पचास मिनट से आरंभ होगी और 23 तारीख को सुबह सात बजकर अड़तालीस मिनट तक रहेगी। पूजा विधि की अगर हम बात करें तो इस दिन भगवान विष्णु जी की उपासना की जाती है। इस दिन भगवान विष्णु की विशेष पूजा और हवन करने से विशेष लाभ प्राप्त होता है। इसी के साथ आपके जीवन में आ रही समस्याएं दूर हो जाती हैं और इस दिन विशेष दान पर पवित्र स्नान और तर्पण करने से पितरों का आशीर्वाद प्राप्त होता है। जीवन में सुख समृद्धि आती है और इस दिन जौ का दान भी कर सकते हैं। साथ ही जल से भरे घड़े का दान करना भी उत्तम रहता है। अक्षय तृतीया कहने का क्या आखिर तात्पर्य है, इस दिन को हम अक्षय तृतीया क्यों कहते हैं? पौराणिक मान्यताओं के अनुसार वैशाख मास की शुक्ल तृतीया को ब्रह्मदेव के पुत्र अक्षय कुमार की उत्पत्ति हुई थी, इसीलिए इस दिन को अक्षय तृतीया कहा जाता है। इस दिन पितरों का तर्पण करने और पिंड दान करने से आपको बेहद शुभ फलों की प्राप्ति होती है और अक्षय फल की प्राप्ति होती है। ऐसा करने से आपके पूर्वज आपसे प्रसन्न होते हैं और सदैव सुखी रहने का आशीर्वाद प्रदान करते हैं। अक्षय तृतीया को कुछ चीज़ें हैं जिसको आप दान कर सकते हैं, जिससे कि काफ़ी समय से चली आ रही आर्थिक तंगी भी आपकी दूर हो सकती है। आप अक्षय तृतीया पर किन वस्तुओं का दान करें, इनमें जैसे कि जल, कुंभ, शक्कर, सत्तू, पंखा, छाता, फल आदि चीज़ें शामिल हैं। कहते हैं कि जो लोग अक्षय तृतीया पर इन चीज़ों का दान करते हैं उनके घर माँ लक्ष्मी स्वयं पधारती है और आर्थिक तंगी दूर करती है।
पौराणिक मान्यताओं की बात करें तो कहा जाता है कि अक्षय तृतीया से ही दो पवित्र युगों की शुरुआत हुई। मान्यताओं के अनुसार इसी दिन द्वापर युग का अंत हुआ था। अक्षय तृतीया के दिन ही भगवान बद्रीनाथ के कपाट खोले जाते हैं और इसी दिन से भगवान नारायण के दर्शन और पूजा कर पाते हैं। ये बद्रीनाथ उत्तराखंड के चार धाम में से एक महत्वपूर्ण तीर्थ स्थल है। अक्षय तृतीया के दिन सोना चांदी खरीदना बेहद शुभ माना जाता है। इस दिन भूल कर भी एल्यूमिनियम, स्टील या प्लास्टिक के बर्तन और सामान नहीं खरीदना चाहिए, इससे घर में दरिद्रता आ सकती है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार अक्षय तृतीया के दिन भगवान परशुराम का जन्म हुआ था और परशुराम को भगवान विष्णु का छठा अवतार माना गया है। अक्षय तृतीया के दिन झाड़ू खरीद कर घर लाना बहुत ही शुभ माना जाता है। इससे घर में लक्ष्मी जी का वास होता है। वहीं अगर घर में टूटी हुई झाड़ू या चप्पल है तो उसे अक्षय तृतीया से पहले बाहर फेंक दें, क्योंकि ये चीज़ें दरिद्रता की निशानी है। तो ये थी दोस्तों आप सभी लोगों के लिए अक्षय तृतीया के बारे में संपूर्ण जानकारी, इसकी पूजा विधि, शुभ मुहूर्त, इसको अक्षय तृतीया क्यों कहा जाता है, या अपने आप में एक अबूझ मुहूर्त क्यों है और क्या क्या चीज़ों का दान करें, ये सभी जानकारी इस वीडियो में प्रदान की गई है। आशा करते हैं कि ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। इसी तरीके की और वीडियोस को पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे वीडियो अपलोड की जाती है उसकी नोटिफिकेशन आप सभी लोगों को मिल सके। आज की इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे इसी तरीके की और नई जानकारी के साथ, तब तक बने रहें। धन्यवाद।